नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum Welcome to नई सुभा Audio Library English Learning Tutorials for Foundation Course मेरे नाम है सबागाजाली और आज हम बात करेंगे Past Tenses के हवाले से Past Tense तो जमाना माजी यानि कि वो Tense जिसमें काम हो चुका हुआ खतम हो गया तो students आज हम इनकी sentence formation का structure डिसकस करेंगे सबसे पहले बात करते हैं Past Simple की Past Simple sentence form करने के लिए subject plus second form of verb plus object यानि कि I wrote a letter इस sentence में I subject है wrote जो कि second form of write है action verb है wrote लिखा I wrote a letter और letter object है I wrote a letter मैंने खत लिखा I played cricket इसमें subject I play की second form played action verb object cricket तो subject plus second form of verb plus object ये मदद से हम Past Simple sentence बना सकते हैं अब बात करेंगे Past Continuous की Past Continuous से मुराद वो टेंस है कि जब हम ये जाहर करना चाहें कि जमाना माजी में काम हो रहा था जैसे कि हम Present Progressive में ये Present Continuous में ये कहते हैं कि काम हो रहा है इसी तरह से जब हम ये जाहर करना चाहते हैं कि काम हो रहा था तो हम Past Continuous का स्वाल करते हैं आईए Past Continuous का सेंटेंस स्ट्रक्चर जानते हैं सबचेक्ट प्लास हेल्पिंग वर्ब वाजन्ट वर्ब प्लास फर्स फोर्म औफ वर्ब विद आईएंग प्लास अबजेक्ट आईए सेंटेंस बनाते हैं मैं प्रिकेट खेल रही थी I subject है वाज़ वाज़पिंग वर्ब प्लेइग विद जैएंट फोर्म मेंस प्लेइग विद आईएंग और ब्लास अबजेक्ट विद ग्रिकेट मैं क्रिकेट खेल रही थी याद रहे वाज़ का इस्तमाल I, he, she, it के साथ किया जाता है डाव्यू एस वास जबके वर्ड डाव्यू ए आर ए का इस्तमाल यू वी और दे के साथ किया जाता है आप भी इन जुम्लों को प्रैक्टिस करके सीख सकते हैं और इनकी मिसाले अपनी रोज मरा जिन्दगी से तलाश कर सकते हैं इसी के साथ ही हमारा आज का लेस्न खतम हुआ मिलेंगे अगले लेस्न में तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानित से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए